नमस्ते विद्यार्थी मित्रों, कक्षा ग्यारह, विषय हिंदी और आज हम समझ रहे हैं विज्ञापन। विज्ञापन क्या है? या तो सबसे पहले हम देखें कि विज्ञापन किसे कहते हैं। तो विज्ञापन का अर्थ होता है एडवर्टाइजमेंट, यानी आप सभी लोग अखबार पढ़ते होंगे, टीवी चैनलों में भी देखते होंगे, या तो हम सोशल मीडिया को आजकल ज़्यादा यूज़ करते हैं तो उनमें भी आप देखते होंगे कि कोई ना कोई चीज़ की किसी न किसी क्षेत्र में किसी न किसी चीज़ की एडवर्टाइज़ हम देखते हैं, तो जिन्हें हम हिंदी में विज्ञापन के रूप में पहचानते हैं। यानी विज्ञापन का अर्थ होता है एक प्रकार से एडवर्टाइजमेंट। कोई ना कोई चीज़ की आज हम देखें तो उनकी एडवर्टाइज़ आती है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि विज्ञापन जो है वह सिर्फ विद्यार्थी के लिए ही नहीं, परंतु आम इंसान के लिए भी इतना ही महत्वपूर्ण माना गया है। आजकल हम देखते हैं कि चाहे व्यापार जगत हो या फिल्म जगत हो, किसी भी जगह में या कोई भी क्षेत्र में, चाहे कोई समझ लीजिए कोई नई स्कूल खुलने वाली हो या तो गाड़ियों का नया शोरूम खुलने वाला हो, तो इन सभी की एक प्रकार की एडवर्टाइज़ होना ज़रूरी है। उनकी प्रगति के लिए या तो इन सभी नई स्कूल की प्रगति विकास के लिए या तो नई गाड़ियों का शोरूम जो है उनका एक प्रकार का प्रचार होना बहुत ही ज़रूरी है। इस प्रकार से विज्ञापन का आज की दुनिया में बहुत ही बड़ा योगदान रहा है। इन विज्ञापन यानी एडवर्टाइज़ के आधारित ही हम क्या करते हैं, इन सभी चीज़ों का एक प्रकार से एडवर्टाइज़ करते हैं। तो बहुत सारी चीज़ों की गुणवत्ता को इस प्रकार से दिखाया जाता है कि कभी-कभी हम सच में सोच बैठते हैं कि क्या यह चीज़ सच में इतनी अच्छी होती है। और इन सभी बातों पर हम देखें तो यह डिपेंड करता है कि उस चीज़ की यानी उस वस्तु की, उस संस्था की एडवर्टाइजमेंट किस प्रकार से की जा रही है, यानी विज्ञापन कितना आकर्षक रूप से किया जा रहा है। उन चीज़ की विक्रय पर यह इनके विज्ञापन की ज़्यादा असर दिखाई देती है, यानी उन पर डिपेंड करता है कि वह एडवर्टाइजमेंट किस प्रकार से किया गया है। तो इस बात को आज के समय में जानना ज़रूरी है। तो इसी वजह से हम देखें तो विज्ञापन का आज की दुनिया में बहुत ही बड़ा योगदान रहा है। यानी विज्ञापन को हम देखें तो एक प्रकार से हम जिन्हें एडवर्टाइज के रूप में ही पहचानते हैं। तो विद्यार्थी मित्रों, इस पूरे टॉपिक में हम देखें तो विज्ञापन के विभिन्न पहलुओं पर भी बात की गई है। तो साथ-साथ विज्ञापन तैयार करने की एक कला, विज्ञापनों के प्रकार, उनकी भाषा तथा विज्ञापनों के तत्वों आदि के बारे में विस्तार से यहाँ पर बात की गई है। तो इसके साथ-साथ कुछ विज्ञापनों के उदाहरण भी दिए गए हैं, जिनके आधारित हमें समझना है कि विज्ञापन बनाते समय हमें कौन-कौन सी बातों को ध्यान में रखना है, या तो विज्ञापन कैसे लिखा जाता है, विज्ञापन बनाते वक्त किन चीज़ों का ध्यान रखा जाता है, उनकी भाषा कैसी होती है और किस प्रकार से आकर्षक और जो हमारा विज्ञापन है वह प्रकट किया जाए ताकि प्रजा को वो एक प्रकार से आकर्षक और रोचक लगे। तो यहाँ पर इन सभी बातों को समझाने का प्रयत्न किया गया है। सबसे पहले हम देखते हैं कि विज्ञापन किसे कहते हैं। तो विज्ञापन यानी वी और ज्ञापन, इन दोनों शब्दों के मेल से एक पूरा शब्द बना है विज्ञापन, जिसमें वी का अर्थ है विशेष तथा ज्ञापन का अर्थ होता है सूचना। अतः इनका अर्थ हुआ विशिष्ट सूचना। विज्ञापन का अर्थ क्या होगा? विशिष्ट सूचना। यदि हमें कोई चीज़ की एक प्रकार से जनता को विशिष्ट सूचना देनी है जिन्हें हम एडवर्टाइज के रूप में प्रसारित करते हैं तो वह हो गया विज्ञापन यानी एडवर्टाइजमेंट। आगे हम देखते हैं विज्ञापन विभिन्न माध्यमों द्वारा। विज्ञापन क्या कार्य करता है? तो विभिन्न माध्यमों द्वारा जो भी एडवर्टाइजमेंट दे रहा है उन व्यक्ति के विचार, कार्य, उनकी चीज़ की मांग पूर्ति अथवा उत्पादित वस्तु आदि के संबंध में सूचनाओं को प्रचारित करने का तथा विज्ञापन दाता की इच्छा में उनके अनुरूप कार्य करता है। विज्ञापन क्या कार्य करता है? व्यक्ति के विचार, उनके कार्य, मांग पूर्ति अथवा उत्पादित वस्तु आदि के संबंध में सूचनाओं को प्रसारित प्रचारित करने तथा विज्ञापन दाता की इच्छा के अनुसार वह कार्य करता है। अतः विज्ञापन वह शक्ति है जिसके अंतर्गत मुद्रित, प्रसारित शब्दों एवं दृश्य श्राव्य माध्यमों द्वारा विक्रय वृद्धि में सहायता मिलती है। यानी कोई चीज़ है उसे बेचने में या तो जनता को उन चीज़ों के लिए आकर्षित करने में एक प्रकार से क्या होती है, सहायता मिलती है। साथ साथ ख्याति होती है तथा साख भी बढ़ती है यानी प्रतिष्ठा भी बढ़ती है। तो हम देखें कि विज्ञापन वह शक्ति है जिनके आधारित मुद्रित और प्रसारित शब्दों एवं दृश्य श्राव्य माध्यमों द्वारा जो भी विक्रय वृद्धि है उनमें हमें सहायता प्राप्त होती है, प्रसिद्धि भी बढ़ती है। साथ साथ विज्ञापन का उद्देश्य क्या होता है, इस बात को हम देखें तो विज्ञापन का उद्देश्य विज्ञापन दाता की वस्तुओं का विक्रय करना तथा सार्वजनिक विचारधाराओं को व्यक्तिगत या तो सामूहिक रूप से विज्ञापन दाता के हित में प्रभावित करना होता है। विज्ञापन का उद्देश्य क्या रहता है? तो जो भी चीज़ है उन्हें विज्ञापन दाता के हित में यानी उनका विक्रय भी अच्छा हो और जो प्रजाजन है उन्हें भी उपयोगी साबित हो, यही विज्ञापन का उद्देश्य रहता है। और एक प्रकार से जनता को आकर्षित करना और उन्हें उन्हें भी एक प्रकार से चीज़ उपयोगी हो और विक्रयदाता का विक्रय भी अच्छी तरह से हो, इसका यह उद्देश्य रहता है। उनके बाद हम देखें तो विज्ञापन जो है उनके माध्यमों के प्रकार यहाँ दिए गए हैं। आजकल हम देखें तो कोई भी एडवर्टाइजमेंट हो, उन्हें आकर्षक रूप में प्रसारित करने के लिए कौन कौन से साधन रहे हैं, इस बात को यहाँ समझाया गया है। उनके प्रकारों को बताया गया है कि यदि आप कोई भी विज्ञापन बाहर पाड़ना चाहते हैं या तो कोई भी एडवर्टाइजमेंट करना चाहते हैं तो हमारे लिए कौन कौन से साधन जो है वह बहुत ही उपयोगी होते हैं। उनके यहाँ प्रकार के बारे में बताया गया है। सबसे पहले हम देखें तो विज्ञापन के माध्यमों के प्रकार। तो विज्ञापन दाता जिन माध्यमों के आधार पर अपने विज्ञापनों को प्रचारित करता है, उनके निम्नलिखित प्रकार माने गए हैं। कौन कौन से हैं? चार प्रकार कुल माने गए हैं। प्रसारण माध्यम, प्रेस विज्ञापन, बाह्य विज्ञापन और अन्य विज्ञापन माध्यम। माध्यम यानी साधन, जो भी हम एडवर्टाइजमेंट करते हैं उनके लिए हमें कौन सा साधन सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण रहता है, उपयोगी रहता है, उनके प्रकार यहाँ पर बताए गए हैं। कुल हम चार प्रकारों को देखते हैं, उनके भी कुछ पेटा प्रकार हैं, उनको देखें तो प्रसारण माध्यम। प्रसारण माध्यम में कौन कौन से साधन है? एक प्रकार से हम देखें तो आकाशवाणी है, दूरदर्शन है, फ़िल्म जगत है, इंटरनेट है और पत्रिकाएँ हैं। आज आप टीवी चैनलों में देखते हैं, चाहे साबुन की एडवर्टाइजमेंट हो या कोई फर्नीचर की एडवर्टाइजमेंट हो, चाहे हम कोई भी हमारे दैनिक जीवन में जो भी चीज़ उपयोग करते हैं, उन सभी की चीज़ें आप टीवी चैनलों में देखते हैं कि किस प्रकार एडवर्टाइजमेंट हमें आकर्षक रूप में दिखाई देते हैं। यानी हम उन्हें, उन एडवर्टाइजमेंट को सुन भी सकते हैं, उनके चित्रों के माध्यम से जो दिखाई देते हैं उनको हम देख भी सकते हैं। तो इस प्रकार प्रसारण माध्यम हमारे लिए बहुत ही उपयोगी है विज्ञापन को प्रसारित करने के लिए। दूसरा है प्रेस विज्ञापन। प्रेस विज्ञापन में कौन कौन से हैं? समाचार और पत्रिकाएँ। समाचार पत्र भी हम देखते हैं या तो पत्रिकाएँ भी होती हैं सजे धजे रूप में। आज आप अखबार देखते हैं, अखबार के साथ आपको कोई ना कोई एक प्रकार की छोटी बड़ी पत्रिकाएँ आती है, जिनमें कोई भी नया स्टॉल खुला हो, चाहे समझ लीजिए खिलौने का नया स्टॉल खुला हो या तो खाने पीने की चीज़ों का भी कोई नया स्टॉल खुला हो, तो उनकी एक प्रकार की एडवर्टाइजमेंट पत्रिका के माध्यम से हमारे घर पर भी पहुँचती है। तो साथ साथ बाह्य विज्ञापन किसे कहेंगे? दीवारों हो, बस हो, ट्रेन, कार आदि पर आप देखेंगे, कहीं आप सड़क पर देखते होंगे कहीं बस है या तो ट्रेन है जहाँ पर कई चित्रों के माध्यम से ऐसे विज्ञापन दिए जाते हैं। तो उनके बाद है अन्य विज्ञापन माध्यम। अन्य विज्ञापन माध्यम कौन कौन से हैं? तो डाक विज्ञापन है, चर्चा है, प्रदर्शनियाँ है, बैनर, स्टिकर, भेंट उपहार, डायरी तथा तो कैलेंडर। आप सभी इन चीज़ों को देखेंगे, कहीं कहीं पर कोई चीज़ के लिए प्रदर्शनियाँ लगती है। कभी कभी आप रास्ते में जा जाते हैं तो आपको कहीं ऐसे पोस्टर दिखाई देंगे, बैनर लगाए होंगे। कहीं पर नई पाठशाला खुली है तो उनके बड़े बड़े बैनर होंगे, कहीं बड़े रेस्टोरेंट खुले हैं तो उनके बड़े बड़े बैनर या तो पोस्टर लगे हुए होंगे। डाक विज्ञापन होंगे, कहीं कहीं पर सभी लोग चर्चा करते हैं कि यहाँ पर यह विज्ञापन लगा हुआ है, यह बात हमारे लिए अच्छी है। तो इस प्रकार के अन्य विज्ञापन माध्यम भी हमारे लिए उतने ही उपयोगी है। उनके बाद हम देखते हैं यह हुए विज्ञापन के माध्यम। अब बात करते हैं विज्ञापन के तत्व, यानी हमें विज्ञापन बना रहे हैं या तो विज्ञापन बनाते वक्त किन चीज़ों का ध्यान रखा जाता है, उन सभी बातों को यहाँ पर समझाया गया है। वे उनके तत्व है। हम देखते हैं कि विज्ञापन के तत्व, विज्ञापन के प्रभावशाली रूप में प्रस्तुतिकरण हेतु उसमें निम्नलिखित तत्व होने चाहिए। यदि हम कोई विज्ञापन तैयार कर रहे हैं, समझ लीजिए आपको कोई विज्ञापन तैयार करने के लिए कहा गया, अभी आप विद्यार्थी के रूप में कार्य कर रहे हैं, यदि आप अपने जीवन में आगे बढ़ेंगे तो आपको भी कभी ना कभी ऐसे विज्ञापन तैयार करने की ज़रूरत हो सकती है। तो आप विज्ञापन तैयार करेंगे तो उनमें कौन सी चीज़ को ध्यान में रखेंगे, यहाँ पर उनके बारे में कुछ तत्व दिए गए हैं। विज्ञापन किस प्रकार बनाना है तो सबसे पहले तो वह आकर्षण होना चाहिए, स्मरण तत्व होना चाहिए, यानी लंबे समय तक हमें याद रहे ऐसा होना चाहिए। विश्वसनीयता, विज्ञापन में आप ऐसे शब्दों का प्रयोग करो कि जो भी हमारे ग्राहक हैं उन्हें एक प्रकार का विश्वास बैठे। सुरुचितापूर्ण यानी रुचिपूर्ण होना चाहिए। पठनीयता, ऐसे अक्षरों या शब्दों का प्रयोग करना है जो सभी लोगों ने आसानी से पढ़ सके। विक्रयशीलता, ऐसे आकर्षक वाक्यों या तो शब्दों का प्रयोग करो, चित्रों का प्रयोग करो कि उनका विक्रय यानी वह आसानी से हो सके। सरलता और सुबोधता, सरल भी हो पढ़ने में और लोगों को बोध भी मिले। रचनात्मक हो। साज सज यानी सजे धजे रूप में विज्ञापन तैयार कीजिए। नवीनता, आज के हर समय में हम देखें तो हर व्यक्ति को कुछ नया चाहिए, तो हमारा विज्ञापन भी उन्हीं के आधारित तैयार करना हमें ज़रूरी है। तो बात करते हैं कि विज्ञापन की भाषा कैसी होनी चाहिए। आज विज्ञापन हमारी ज़रूरतों को सुनिश्चित करने का काम भी करते हैं। चूँकि विज्ञापन का मुख्य उद्देश्य विज्ञापित वस्तु के संबंध में उपभोक्ता की यानी जो भी वस्तु खरीद रहा है उसकी वस्तु की ओर आकर्षित करके उसके ग्राहक बनाने हेतु अपील करना होता है। विज्ञापन का कार्य क्या होता है, हम जो भी चीज़ को बेचना चाहते हैं और वह ग्राहक है उसे उन चीज़ों के प्रति आकर्षित हो और उन्हें अपना ग्राहक बनाना हो, इस उद्देश्य से विज्ञापन जाहिर किया जाता है। अतः अपील का भाषाई प्रस्तुतिकरण चिंता कर चित्ताकर्षक, हृदयकारी और प्रभावशाली होना लाजिम है। विज्ञापन की भाषा भी आकर्षक, स्मरणीय, पठनीय, प्रभावी और विक्रय शक्ति युक्त होनी चाहिए। यानी हम जो भी विज्ञापन तैयार करते हैं वे प्रभावशाली हो, विक्रय शक्ति युक्त हो, यानी उनका विक्रय अच्छी तरह से हो, आकर्षक हो, उनमें शब्द का प्रयोग इस प्रकार हो, वह लंबे समय तक याद रहे। तुकबंदी के साथ साथ अलंकारों, सूत्रात्मक वाक्यों आदि को अपनाकर विज्ञापन की भाषा आकर्षक, रमणीय, चित्ताकर्षक और लुभावनी बनाया जाता है। और कथ्य में तुकबंदी, पद्यात्मक मुहावरे, सूत्रात्मक और क्रिया रहित वाक्यों का प्रयोग करके कथ्य को स्मरणीय बनाकर उसमें चार चाँद लगाए जाते हैं। यानी हम जो भी विज्ञापन बनाते हैं उनकी भाषा, सबसे पहले तो हमें इस बात को याद रखना है कि जो भी हमारा विषय है, जिस बात पर, जिस चीज़ के विषय में हम विज्ञापन तैयार करते हैं, उस विषय के अनुरूप उनकी भाषा सबसे पहले सरल, संक्षिप्त और आकर्षक हो, जिसमें कई ऐसे पद्यात्मक मुहावरे, सूत्रात्मक और क्रिया रहित वाक्यों का प्रयोग करना है जो भाषा लंबे समय तक ग्राहकों को याद रहे और उन्हें लुभा लुभा दे। विज्ञापन की भाषा सरल, सरस, लच्छेदार और लुभावनी होती है और अपने इन गुणों के कारण ही वह उपभोक्ता के चित्त को बांधकर विज्ञापित वस्तु को खरीदने के लिए उस प्रकार प्रेरित करती है। अतः विज्ञापन की भाषा संक्षिप्त किंतु पूर्ण होनी चाहिए, उसमें सरल बोलचाल की भाषा का प्रयोग होना चाहिए। हम जो भी भाषा का प्रयोग करते हैं वह ग्राहकों के आसपास की बोलचाल की भाषा हो, उन्हें एक प्रकार की लुभावनी भाषा हो, कहीं कहीं पर अलंकार, मुहावरे और लोकोक्तियों का प्रयोग किया जाए ताकि वह ग्राहकों को एक प्रकार से और आकर्षित कर सके। तो यहाँ पर हमें बताया गया है कि विज्ञापन के तत्व कौन कौन से हैं या तो उनकी भाषा कैसी होनी चाहिए। अब यहाँ कुछ उनके उदाहरण दिए गए हैं। आप अपने दैनिक जीवन में हर कोई ना कोई चीज़ का प्रयोग करते हैं और उन हर चीज़ों पर आप देखेंगे तो कोई ना कोई एडवर्टाइजमेंट होती है। उनमें भाषा कैसी है, वह हमें किस प्रकार ललचा देती है, उनके कुछ उदाहरण दिए गए हैं। जिद्दी से जिद्दी मेल को भी डो डाले, यानी सर्फ एक्सेल। आप सर्फ एक्सेल पाउडर है या तो साबुन यूज़ करते हैं तो आप देखेंगे कि उनकी भाषा कैसी है, उनका विक्रय करने के लिए विज्ञापनदाता ने कैसे शब्दों का प्रयोग किया है। जिद्दी से जिद्दी मेल को भी दो डाले, लख में झुर्रियों का दुश्मन, यानी कि हम जो तेल या तो शैम्पू यूज़ करते हैं उनमें कभी-कभी ऐसे शब्द आपको दिखाई देंगे। मारुति सबसे अच्छी कार, करे आपके सपने साकार। पड़ोसियों की जले जान, आपकी बड़े शान, ओनिडा। पंजाब नेशनल बैंक, विश्वास का दूसरा नाम। और भी कुछ उदाहरण यहाँ पर दिए गए हैं, उनको भी पढ़ लेते हैं। बुलंद भारत की बुलंद तस्वीर, हमारा बजाज। दूसरे सारे डाई एक तरफ, गोदरेज खुद ब खुद। जीवन बीमा निगम सबसे पहले सबसे आगे। जीवन बीमा का कोई विकल्प नहीं, एल आई सी। जोरदार खबर, लिख का नहीं डर, नो we know.
अच्छे लोग अच्छी पसंद, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया। तो आप देखेंगे कि इस प्रकार के हमारे रोजिंदे जीवन में हम जो भी चीज़ों का प्रयोग करते हैं या तो उनमें कहीं ना कहीं हमें ऐसे आकर्षक लुभावने शब्दों को देख, शब्द देखने को मिलते हैं। तो इस प्रकार विज्ञापनदाता जो है वह ऐसे भाषा का प्रयोग करेगा, ऐसे विज्ञापन माध्यमों का प्रयोग करेगा जो अपनी उत्पादित वस्तु जो है उनका विक्रय अच्छी तरह से कर पाए और जो भी कस्टमर लोग हैं उन्हें अपना ग्राहक बना सके। तो एक उदाहरण हम यहाँ भी देखते हैं, आपके सामने दिया गया है कि यदि आपको कोई आइसक्रीम की, आज हम देखें कि गर्मियों के दिनों में यदि हम आइसक्रीम का हमें कोई विज्ञापन बनाना हो तो वह किस प्रकार बनाएँगे। एक उदाहरण हमारे सामने भी है। समझ लीजिए हमें आइसक्रीम का कोई विज्ञापन तैयार करना है तो हम क्या करेंगे, उन्हें इस प्रकार उनमें ऐसे शब्दों का प्रयोग करेंगे, चित्रों का प्रयोग करेंगे और आकर्षक विज्ञापन बनाएँगे तो ही लोग हमारे आइसक्रीम स्टॉल पर वे क्या करेंगे, हम उन्हें अपना ग्राहक बना सकेंगे। तो यहाँ पर एक उदाहरण दिया गया है। समझ लीजिए आप कोई आइसक्रीम का स्टॉल खोलना चाहते हैं, उनका एक विज्ञापन बाहर करते हैं तो समझ लीजिए उनका नाम देंगे सबसे पहले आकर्षक और लुभावना, चाहे कौन सा होगा, तो मनोरंजन आइसक्रीम। तो यहाँ पर हमने क्या किया है, एक आइसक्रीम का चित्र बनाया है और आइसक्रीम में ही उनका क्या दे दिया है, एक नाम दे दिया है और लुभावने शब्द का प्रयोग किया है कि अब सिर्फ पच्चीस रुपये में, सिर्फ पच्चीस रुपये में आप आइसक्रीम का मज़ा उठा सकते हैं, मनोरंजन ले सकते हैं। आइसक्रीम के स्टॉल का नाम ही दिया है मनोरंजन आइसक्रीम स्टॉल। उनके बाद है कि गर्मियों के मौसम में आइसक्रीम का मज़ा उठाओ, एक बार आओगे और खाओगे तो बार बार आओगे और आज ही ट्राई करें। इस प्रकार लुभावने शब्दों का प्रयोग करके आकर्षक आइसक्रीम का चित्र बनाकर हम इस प्रकार विज्ञापन तैयार कर सकते हैं। तो विद्यार्थी मित्रों, यहाँ पर आपने एक उदाहरण भी देखा और साथ-साथ विज्ञापन क्या है उनकी समझौती को देखा, उनके प्रकार, विज्ञापन बनाने की कला, उनकी भाषा, उनके तत्वों, इन सभी बातों को हमने विज्ञापन के इस टॉपिक में देखा है। आप भी अपने विद्यार्थी जीवन में या तो आने वाले जीवन में इन विज्ञापन का प्रयोग किस प्रकार करेंगे, इस टॉपिक को यहाँ पर समझौती दी गई है या तो समझाया गया है। पूरा टॉपिक एक बार पढ़कर भी आप विज्ञापन किसे कहते हैं उनकी माहिती समझ सकते हैं। नमस्ते।